हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ निरुपमा और मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमारा जब कुछ चटपटा खाने का मन करता है तो सबसे पहले ख्याल पंजाबी रेसिपी का आता है। तो ऐसे में एक रेसिपी है Amritsari Pindi chole. इसका स्वाद बहुत ही कमाल का होता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इसका मसाला तैयार करेंगे। इसके लिए एक पैन लेंगे, उसमें दो चम्मच साबुत धनिया डालेंगे, एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच जीरा डालेंगे, फिर एक चम्मच काली मिर्च और दो साबुत लाल मिर्च और एक तेज़ पत्ता। फिर डालेंगे इसमें हरी इलायची, काली इलायची और लौंग। अब इसे हम भून लेंगे तो हल्की सी खुशबू आने लगेगी, बहुत ज़्यादा हमें इसे नहीं भूनना है। अब इसे पीस लेंगे मिक्सी में और ये देखिए हमारा मसाला तैयार हो गया। अब इसमें और भी मसाले हमें डालने हैं, तो एक चम्मच डालेंगे इसमें सौंठ पाउडर और आमचूर पाउडर। उसके बाद डालेंगे कसूरी मेथी। अब इसे डाल के मिक्स कर लेंगे तो ये हमारा मसाला तैयार हो गया। इसे आप छोले में ही नहीं, आप किसी सब्ज़ी में भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम छोले की ग्रेवी तैयार करेंगे। तो इसके लिए एक पैन में तेल डालेंगे। तेल गर्म हो जाएगा तो इसमें जीरा डालेंगे और कटी हुई लहसुन और कटी हुई प्याज डाल देंगे। अब इसे हम भून लेंगे अच्छे से। प्याज को हम जब तक भूनेंगे जब तक इसका कलर ब्राउन ना हो जाए। तो प्याज को और अच्छे से पाँच मिनट तक के लिए भून लेंगे। अब इसमें कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे और इसे भून लेंगे। प्याज को कलर आने में पाँच मिनट लगेगा। तो अभी देख सकते हैं आप, ये थोड़ा सा कलर आ गया है प्याज में। तो अब इसमें टमाटर प्यूरी डाल देंगे। अब इसे मिला देंगे और टमाटर को भी अच्छे से भून लेंगे। टमाटर भी भुन जाएगा, उसके बाद हम मसाले डालेंगे। तो इसके लिए स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, एक चम्मच हल्दी, इसे मिक्स कर लेंगे। अब गैस का फ्लेम को लो कर लें और लो पर इसको पकाएंगे। अब इसमें वो मसाला डाल देंगे छोले वाला जो हमने बनाया था। अब इसे मिक्स कर लेंगे और इसे तेल छोड़ने तक मसाले को अच्छे से पका लेंगे। अभी मसाले अच्छे से भुन गए हैं तो अब इसमें हम उबले हुए छोले डाल देंगे। छोले को आप कुकर में चाय की पत्ती की पोटली बनाकर उबाल लेंगे। अब छोले को मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा और भून लेंगे। तो ये देख सकते हैं आप, इतना अच्छा कलर भी आ गया है और ये छोले हमारे तैयार भी हो गए हैं। तो अब इस छोलों में बहुत ज़्यादा मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है, जो हमने मसाला तैयार किया था वही डालेंगे। अब इसे एक बाउल में डालेंगे और फिर इसका तड़का तैयार करेंगे। तड़के के लिए एक पैन में दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल गर्म हो जाएगा, फिर इसमें डालेंगे हम जीरा। जीरा तड़कने लगेगा, फिर इसमें थोड़ी सी हींग डालेंगे, दो कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और कसा हुआ अदरक, और इसके बाद डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर। अब इन सबको मसालों को हम भून लेंगे और फिर इसका तड़का लगा देंगे। तड़का लगाने से इसका स्वाद और भी बढ़ जाता है। तो अभी हमारे छोले बिल्कुल तैयार हैं। आप इसे नान से या किसी रोटी या चावल से भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें और मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।